मनीश स्वादिया क्या कह रहे हैं सुन लेते हैं से मुद्धे पर के लिए देश भर के बच्चों को भी मैं कहना चाहूंगा कि अब आपकी बारवीं की पर जो लगातार जो खिस्ती चली जा रहे थी उसका एक टर्मेंड उसको एक जो लॉजिकल एंड आ रहा है पर अपनी पढ़ाई जिस तरह से आप करते रहे थे आगे के लिए भी करते रह सर एक स्वाल है कि जो बच्चे एक्जाम देना चाहा रहे थे और सबसे में है कि अब इनको आगे अग्मिशन कैसे मिलेंगे इन सब की जो को लेकर बहुत टाइम समाता है हमने जो प्रस्ताफ दिया है अब हमने यही कहा था कि आप एक्जाम कैंसिल कर दें और दस्वी ग्यार्वी और अभी पिछले एक साल में बार्वी के दौरान बच्चे ने बहुत सी इंटर्नल परिक्षाय दी हैं प्री बोर्ड एक्जामनेशन दिये हैं दस्वी की के आधार पर उसका आकलन करें और उसको फिर बार्वी में उसके रिजल्ट डिकलेर करें उसके बेस में फिर भी अगर कोई बच्चा उससे संतुष नहीं होता है तो उसको एक्जाम दिलाने की कोशिश करें जब सिचुएशन ठीक हो जाए तो जो सूचनाय आ रही है अभी जो बच्चा परिक्षा देना चाहे उसको परिक्षा का मौका दिया जाए समय अनुकूल होने पर एक बहुत बड़ा फैसला लिया गया है और आपको बता दे की यूके में ए लेवल एक्जाम जो होता है वो लगातार दूसरे साल जून के वहिने में जो होता है उसको कैंसल किया गया तो हमारे लिए एक इंस्पिरेशन भी है परवाह देशकी सोमवार से शुक्रवार राद दस बजे टीवी नाइन भारत वर्षपर